लेकिन एस jaishankar जो इंडिया का जो फॉरेन मिनिस्टर है उसकी तो बड़ी वाहवाही है दुनिया के अंदर, क्या वजूहत है?
उसका एक लेवल है, इंडिया का अपना एक लेवल है, उसके मिनिस्टर का एक लेवल है, उनकी फॉरेन पॉलिसी का एक लेवल है। आपकी फॉरेन पॉलिसी को कोई मानता नहीं है, पाकिस्तान नहीं सुधर सकता।
सर अ, हम दुश्मनी देखिए किस किस मुल्कों के साथ कर रहे हैं, लेकिन हमारा लेवल है कि हम दुश्मनी कर सकें उन लोगों उन, उन मुल्कों के साथ।
हम हम पैसा लेके दुश्मनी करते हैं, हम बिकाऊ माल हैं।
अभी रिसेंटली टाइम के अंदर
दस हज़ार में शनाख्ती कार्ड बन जाता है, पंद्रह हज़ार में आपका पासपोर्ट बन जाता है।
किसी भी एस सी ओ की मीटिंग समिट करने के लिए jaishankar साहब के सामने जाके वो सलाम करने के बजाय हाथ जोड़ रहे हैं और साथ फोटो खिंचवाने, jaishankar साहब ने सबके साथ तस्वीर खिंचवाई, लेकिन हाथ जोड़कर जब बिलावल भुट्टो साहब की बारी आई तो उन्होंने हाथ नीचे ही रखे हुए थे और तस्वीर खिंचाने के बाद कहा कि भाई ये रास्ता यहाँ पर जा सकते हो आप। क्या समझते हो आप, इसमें गलती किसकी है, बिलावल भुट्टो साहब की है या फिर jaishankar की है या इंडिया की गलती? क्या इस चीज़ को कैसे देखते हो?
देखिए, हमें बहुत अफसोस होती है, हिंदुस्तान हमारा दुश्मन है। और दूसरी बात यह है कि ये सारे कठपुतली लोग जमा किया है हमारे। सबसे बड़ी गलती ये इदारों का समझता हूँ, क्योंकि इस तरह के नालायक और बेगैरत लोग ला के पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया है और करप्शन के हद पार करके अब हिंदुस्तान भी चले गए, तो ये गलती है हमारी गवर्नमेंट।
गलती किस चीज़ में कहते हो आपके? क्या हमें हिंदुस्तान नहीं जाना चाहिए था? पहली बात, पहले नंबर पर अ, कुछ टाइम पहले की बात आपको याद होगी कि बिलावल भुट्टो साहब ने एक मौक़िफ़ दिया था, एक बयान दिया था, इंडिया के नरेंद्र मोदी को कहा था कि जो गुजरात का कसाई है वो भी जिंदा है। आप इंडिया के खिलाफ बयानात देकर इंडिया ही जाना, ये क्या समझते हो आप, इसमें हमारी इज्जत होती?
देखिए, हमारी पूरी पाकिस्तान की इज्जत को माइनस किया है बिलावल भुट्टो ने। और हिंदुस्तान में जिस तरह के जुल्म होता है हमारे मुसलमानों के ऊपर, और मज़ीद जुल्म का हवा दिया बिलावल ने, तो शर्म आना चाहिए ऐसे मिनिस्टरों को उधर जाके उनके हिंदू बरादरी के साथ स्टैंड लेना, ये अच्छी बात नहीं है।
हिंदुओं के साथ स्टैंड लेना अच्छी बात नहीं है। नॉन मुस्लिम तो चाइना भी है, फिर हम इनके साथ रिलेशन बेहतर करना क्यों अच्छा समझते हैं?
देखिए, चाइना एक हमें पॉजिटिव समझती है, तो हमें चाइना के साथ रेस्पेक्ट करना बेहतरीन है, क्योंकि चाइना में इस तरह के नॉन मुस्लिम के ऊपर तशद्दुद नहीं किया जाता जिस तरह के हिंदुस्तान में किया जाता है।
आपको शायद तिब्बत और काशगर के मुसलमानों के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। वहाँ पर चाइना के अंदर हिंदुस्तान में जितना आप समझते हो उससे कहीं गुना ज़्यादा जुल्म है। आपको इस बारे में पता था?
देखिए, हिंदुस्तान हमारे डायरेक्ट दुश्मन है, क्योंकि उन्होंने हमारे फ़ौज के ऊपर जो जुल्म किया है और, और भी साजिशें करके दुनिया में हमें माइनस करना चाहती है। चाइना हमें इस तरह के
हम अपनी बात क्यों कर रहे हैं? यहाँ पर तो हम उम्मत मुसलमान की बात कर रहे हैं ना।
हाँ।
हमने वो देखना कि मुसलमान उम्मत मुसलमान के साथ क्या हो रहा है। अगर मैं बात करूँ चाइना की तो आपने बात की तो चाइना के अंदर भी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा, हम उसके बारे में बात क्यों नहीं करते? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे।
देखिए चाइना में इस तरह के नेगेटिव रोल अदा नहीं होता है जिस तरह के हिंदुस्तान।
मतलब आप इस बात को मानते ही नहीं कि चाइना जुल्म कर रहा है मुसलमानों पर।
देखिए चाइना में भी शायद मुसलमानों के ऊपर जुल्म होता होगा लेकिन जितना जुल्म हिंदुस्तान करता है इतना शायद तारीख में किसी ने किया ही नहीं होगा। आज भी जुल्म करते हैं कश्मीर में।
मतलब आपको आपको थोड़ी research करने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कह रहा कि हिंदुस्तान में जुल्म नहीं हो रहा होगा, लेकिन research कीजिएगा कि जुल्म कहाँ पर है।
हाँ।
चाइना के अंदर मस्जिदें गिराई जा रही हैं, ये कहकर के ये मस्जिदों के जो गुंबद है ये ये चाइना के आर्किटेक्चर के खिलाफ है, सारी मस्जिदें तोड़ दी हैं। चाइना कहता है कि या, या तो आप एथिस्ट हो या आप चाइनी हो, कोई मज़हब नहीं है चाइना कहता है। इस चीज़ को कैसे देखते हैं?
देखिए चाइना में कोई मज़हब नहीं है लेकिन वो पाकिस्तान के साथ अच्छा ताल्लुकात रखना चाहती है और यहाँ सी पैक का सिस्टम भी उन्होंने ईजाद किया है और फंड्स भी देते हैं चाइना। तो
मतलब जहाँ से हमें फंड्स मिले हम मुसलमानों के दुख दर्द भूल जाएं।
नहीं नहीं I don't know this is not big important condition.
बहुत शुक्रिया आपका। लास्ट पर कोई मैसेज देना चाहेंगे?
क्या पब्लिक को?
कोई मैसेज देना चाहेंगे पब्लिक को?
पब्लिक को ये मैसेज देना चाहता हूँ स्टैंड लो और इमरान खान की वो दुनिया में आपका आवाज़ बुलंद करेगा पूरी मुसलमानों को का स्टैंड लेगा और ये स्टैंड तारीख का अच्छा पॉइंट में मिलेगा इस स्टैंड से।
बिल्कुल सही हो गया, बहुत शुक्रिया आपका, thank you सर.
वालेकुम अस्सलाम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह।
नाम आपका?
मजीद, बैंक मैनेजर।
क्या करते हैं? माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया। सर बेसिकली बात करने का पर्पज़ ये है कि बिलावल भुट्टो साहब के बारे में इंफॉर्मेशन है?
हम्म।
बिलावल भुट्टो साहब अभी एससीओ के समिट के लिए इंडिया गए हुए थे, तो अभी इमरान खान साहब का बयान आया कि फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया जाकर हमारी बड़ी भी इंसल्ट करवा दी है। इस बारे में क्या कहना आपका?
अगर ना उन्होंने वेलकम किया ना उन्होंने शेक हैंड किया, ना ही इसकी कोई इज्जत है। ठीक है, फजूल टाइम में फजूल टाइम वेस्ट कर रहा है, पाकिस्तानी कौम का पैसा बर्बाद कर रहा है। जब से इसने ज्वाइन किया तब से लेकर ये फारन ही रहता है। ठीक है, हाँ, इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ना इसकी फॉरेन मिनिस्ट्री का कोई, ना कोई फॉरेन मिनिस्ट्री का हमें कोई फ़ायदा है, ना कोई इसकी बात सुनता है, ना कोई मानता है।
अच्छा सर, अगर बात करूं तो रिस्पेक्ट नहीं दी तो इसमें कसूर किसका है? रिस्पेक्ट करवाने वाला का या रिस्पेक्ट करने वाले का?
पर्सनैलिटी भी इम्पैक्ट होता है। पर्सनैलिटी अगर अच्छे लेवल के होते तो हर बंदा आपकी बात सुनता है। उनको भी पता है कि इसके पीछे पाकिस्तान में क्या वैल्यू है।
सही हो गया, मतलब कि आपको भी पता है कि उसकी कोई वैल्यू नहीं है।
पाकिस्तान में उसकी क्या वैल्यू है? बिलो रानी है, ठीक है, वो कहीं आता है जाता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे।
सर। लेकिन एस jaishankar जो इंडिया का जो फॉरेन मिनिस्टर है उसकी तो बड़ी वाहवाही है दुनिया के अंदर, क्या वजूहत है
उसका एक लेवल है, इंडिया का अपना एक लेवल है, उसके मिनिस्टर का एक लेवल है, उनकी फॉरेन पॉलिसी का एक लेवल है। आपकी फॉरेन पॉलिसी को कोई मानता नहीं है, आपके फॉरेन मिनिस्टर को कोई नहीं मानता, कोई सुनता कोई सुनता नहीं है ना, उसका अपना कोई वजूद नहीं है, कोई लेवल नहीं है।
सर? क्या वजूहत सर? हम ऐसे ही रहेंगे
हाँ, ऐसा ही रहेंगे जब तक
कब तक?
हमारे पीछे जब तक एस्टेब्लिशमेंट है तब तक हम ऐसा ही रहेगा, पाकिस्तान नहीं सुधर सकता।
सर आ, हम दुश्मनी देखिए किस किस मुल्कों के साथ कर रहे हैं, लेकिन हमारा लेवल है कि हम दुश्मनी कर सकें उन लोगों उन, उन मुल्कों के साथ अभी रिसेंटली टाइम के अंदर।
हम हम पैसा लेके दुश्मनी करते हैं, हम डॉलर खाते हैं और दुश्मन बनाते हैं, ठीक है। डॉलर ऊपर वाले खाते हैं, दुश्मनी अवाम की चलती है, महंगाई अवाम के सर पे होती है। इसलिए हम कहते हैं कि आईएमएफ को हमें कर्जा नहीं देना चाहिए।
सर अभी साढ़े सात लाख से भी ज़्यादा पा, पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर बाहर जा रहे हैं, लेकिन किसी भी पड़ोसी पड़ोसी मुल्क की आप हिस्ट्री निकाल लें, किसी भी मुल्क की तारीख में इतने ज़्यादा लोग मुल्क छोड़कर नहीं गए, क्या वजूहात है?
महंगाई वजूहात सबसे बड़ी महंगाई, उसके बाद अनसर्टेनिटी, उसके बाद एजुकेशन का ना होना, उसके बाद फ्यूचर बच्चों का मुस्तकबिल कुछ नहीं है। तो इस वजह से यहाँ पे एक जानवरों वाली लाइफ है, इंसानों वाली लाइफ नहीं। तो यही वजह है।
सर हम दो तीन मुल्कों की नेशनलिटी देते हैं, लेकिन अगर पड़ोसी मुल्क किसी को भी देखेंगे, आप चाइना को ही देखेंगे, एक मुल्क की नेशनलिटी रख सकते हैं या चाइना की रख सकते हैं या अदर मुल्क की। आप इंडिया की बात कर लें, वो भी एक मुल्क की नेशनलिटी देता है। सबसे ज़्यादा मुश्किल इंडिया की नेशनलिटी लेना है। तो क्या हम हम क्यों प्रेफर करते हैं कि अपने मुल्क की भी और दूसरे मुल्कों की भी नेशनलिटी लेते हैं?
हम बिकाऊ माल हैं। दस हज़ार में शनाख्ती कार्ड बन जाता है, पंद्रह हज़ार में आपका पासपोर्ट बन जाता है।
किसी भी किसी के नाम भी बनवा लें।
हाँ, किसी भी नाम को बना, जितने बांग्लादेशी हैं सारे के सारे पाकिस्तानी नेशनल होल्डर हैं, जितने अफ़गानी हैं बाहर, जितना भी अफ़गानी बाहर ट्रैवल करता है उनके पास पासपोर्ट पाकिस्तानी है। जब वो बाहर इस तरह की चीज़ें बाहर करते हैं, अवाम में यानी उसका जो अगेंस्ट चीज़ें आती हैं वो पाकिस्तान के होते हैं कि पाकिस्तानी किलर है, पाकिस्तानी दहशतगर्द है, पाकिस्तानी वो है। हालांकि लोग करते हैं, पाकिस्तानी अवाम शायद इस तरह की नहीं।
सर आ, हमें क्या बदनाम किया जा रहा है?
बदनाम किया जा रहा है। हमारे इदारे ठीक नहीं है, हमारे इदारे कोई काम नहीं कर रहे। चंद ट, चंद टकों के वो पर्सनल फ़ायदा देखते हैं कि मेरे पास चंद टके आ रहे हैं, ये नहीं देखते कि कौम का क्या बनेगा।
हम पर्सनली इंडिविजुअली तौर पर ठीक है?
नहीं, हम हर बंदा करप्ट है, हर बंदा करप्ट है, ज़ीरो से लेकर इवन पीएन से लेकर प्राइम मिनिस्टर तक हर बंदा करप्ट है।
अच्छा, हमें ठीक होने में कितना टाइम लगेगा?
कोई नहीं, हमारा एजुकेशन कैरियर कोई नहीं है, हमारी ग्रोथ कोई नहीं है, हमारी सिंपल हमारी थिंकिंग नहीं है, तो हम इसी तरह ही रहेंगे।
सर आप बैंकर हैं, आपको पता होगा कि पाकिस्तान के इस टाइम फॉरेन रिजर्व के क्या सूरत हाल है, क्या हम दिवालिया हो सकते हैं या नहीं हो सकते?
दिवालिया तो हम हो चुके हैं, दिवालिया हम हो चुके हैं, पिछले सात आठ माह से हम दिवालिया लाइफ गुजार रहे हैं।
अच्छा
बस वो इसहाक डार साहब ने डिजिट आगे पीछे कर दिए हैं, उसकी वजह से।
अच्छा, मतलब मतलब स्टेबल कर दिए हैं आर्टिफिशियली तौर पर।
हाँ नहीं नहीं, झूठ झूठ, हाँ आर्टिफिशियली तौर पर, तभी आईएमएफ आपको पैसा नहीं दे रहा। इसको
सर कब तक हम आईएमएफ से मांगते रहेंगे? सर मुल्क तरक्की किया था मैंने,
आईएमएफ से हमें पैसा लेने का कोई अवाम को फ़ायदा नहीं है, उससे ऊपर वाले लोग खा जाते हैं, अवाम तक कुछ नहीं आता।
पाकिस्तान की ज़रिए ज़रिए आमद आमद क्या है, हम किस चीज़ से पैसे कमाते हैं? और अगर दूसरे मुल्कों की बात करेंगे तो कोई कोई ज़राअत बेच रहा, कोई गाड़ी बेच रहा, पाकिस्तान क्या बेच के अभी तक चल रहा है?
हम्म, पाकिस्तानी बस सिर्फ डॉलर बेचते हैं, हम लोग डॉलर लेते हैं, उसके अलावा किसी न किसी मुल्क में जाके कोई ना कोई जंग शंग छेड़ देते हैं। जब भी इनको डॉलर चाहिए होता है पठान पठानों का कत्ल-आम करते हैं।
सर
सूबा सरहद, के पी के, पंजाब, सब के इसी तरह दहशत गर्दी में।
सर हम तो कहते हैं अफ़गानिस्तान का हर मौके पर हम साथ देते हैं, लेकिन अफ़गानी हमारे पीछे हमारे खिलाफ क्यों है आज के टाइम में?
उसकी वजह यह कि आपने उनकी नस्लें मुका दी हैं, आपने पैसे लेके उनकी नस्लों के ऊपर बमबारियाँ की हैं, ड्रोन अटैक्स किए हैं, यही रीज़न है। और नहीं, हम मानते हैं, हमने पठानों के साथ बहुत जुल्म किया है।
लेकिन मानते नहीं है ना हम। सर वो जो कर रहे हैं वो इस टाइम सही है या नहीं?
देखें, आपने खुद पैसे लेके तालिबान बनाए, आज वो आपके सर पे मुसल्लत हैं और हमेशा रहेंगे।
सर अच्छे तालिबान भी होते हैं क्या, बुरे तालिबान भी होते हैं?
नहीं, अच्छे बुरे तालिबान वो हैं जिनके बच्चे आपने मार दिए हैं।
सर हमने तो एक तालिबान बनाए थे और अच्छे तालिबान का नाम दिया, बुरे तालिबान का भी नाम दिया था हमने।
कोई अच्छे नहीं है, कोई बुरे नहीं, तालिबान तालिबान हुए हैं, ठीक है।
अच्छा
और वो पाकिस्तान को हमेशा नुकसान पहुँचाएँ क्योंकि आपने उनके बच्चे मार के पैसे लिए हुए हैं।
सही हो गया सर, बहुत बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका, thank you so much for your time, thank you very nice. बहुत शुक्रिया। कैसे हैं सर आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है।
नाम आपका?
फरहान रशीद।
क्या करते हैं
मैं इंजीनियर हूँ।
सर? बिलावल भुट्टो साहब इंडिया चले गए और वहाँ पर गए और बड़ी बिस्ती हुई हमारी, ऐसा सुनने को मिल रहा है। क्या समझते हैं आपके, उन्हें इंडिया जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था?
किसी अच्छे बंदे को जाना चाहिए था जो पाकिस्तान की रिप्यूट का ख्याल रखता और पाकिस्तान का जो ऑनर है उसका ख्याल रखता, और किसी रिप्यूटेबल पर्सन को जाना चाहिए था वहाँ पे जो रिप्रेजेंट करता पाकिस्तान को।
मतलब कि आपको लगता है कि बिलावल भुट्टो साहब, आपके कहने के मुताबिक ऐसा जाहिर हो रहा है कि बिलावल भुट्टो साहब जो सीट पे है इस सीट के एलिजिबल नहीं है, वो कैपेबल नहीं है।
बिल्कुल कैपेबल नहीं है वो इसके, नहीं है।
कौन है इस सीट का कैपेबल?
आ, बहुत से अच्छे लोग गुजरे हैं, उनमें से वज़ीर जो है जो है वज़ारत ख़ारजा इनके पास है, तो इससे पहले बहुत सीनियर लोग गुजरे हैं जिन्होंने ये पोस्ट संभाली है, तो उनमें से कोई एक हो जाता जो ज़ाहिर है ठोस बुनियाद पे पाकिस्तान का मौक़िफ़ बयान करता आगे।
बिल्कुल बिल्कुल सही, सही बात है।
हाँ
क्या समझते हैं कि रिस्पेक्ट नहीं दी गई बिलावल भुट्टो साहब को इतनी बकौल इमरान खान साहब जितनी को उनको देनी चाहिए थी?
हाँ,
क्या बिलावल भुट्टो साहब ने ये रिस्पेक्ट लेना बिलावल भुट्टो की अपनी गलत खामी है या फिर इंडिया की खामी है कि उन्होंने रिस्पेक्ट नहीं दी बिलावल भुट्टो साहब को? इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है?
देखें वो ज़ाहिर है हमारे दुश्मन है, तो कोई ऐसा बंदा जाता है दबंग किस्म का जो अपनी इज़्ज़त वो लोग तो नहीं करेंगे, अपनी इज़्ज़त करवानी पड़ती है फिर ऐसे लोगों से।
सर जब हमारी तरफ से इधर पहले बिलावल भुट्टो साहब नफ़रत अंगेज स्पीचेस करते हैं कि butcher of Gujarat is alive, Gujarat का जो कसाई है वो जिंदा, पहले उसको आप मारो। जब इस तरह का बयानात देकर एक मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के बारे में इतना बुरा भला कहकर आप उसी मुल्क में जाते हो तो आप रिस्पेक्ट आपको मतलब कि जो एक्सेप्ट कर रहे हो, आप रिस्पेक्ट एक्सेप्ट कर रहे हो उनसे, क्या वो आपको मिलेगी?
देखें ये इनके सियासतदान हैं, दोगलापन होता है इनके अंदर, ठीक है।
अच्छा
हाँ, इनके कई कई चेहरे होते हैं इनके, तो अपने मुफाद के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
सही हो गया।
हाँ,
तो मतलब कि शॉर्ट एंड शॉर्टकट में क्या कहना चाह रहे हैं, गलती किसकी ज़्यादा?
गलती हमारे बंदे की है। <laughs>
हमारी बंदे की है। इमरान खान साहब का भी बयान आया, इमरान खान साहब को कहते हैं कि भाई तुम्हें तुम लोगों को तो रिस्पेक्ट ही नहीं करवानी आती, वो आप आप चले गए इंडिया, आपको तो जाना नहीं चाहिए था।
बिल्कुल ऐसी है, किसी एलिजिबल पर्सन को जाना चाहिए था।
जैसे मैंने पहले कहा, किसी दबंग बंदे को जाना चाहिए था जो उनको संभाल लेता।
अच्छा, लास्ट पे कोई मैसेज देना चाहेंगे?
बस यही है कि पाकिस्तान के हालात आजकल कुछ बेहतर नहीं है, मुआशी हालात भी और समाजी लेवल पे लोग बहुत परेशान हैं। तो कहना चाहिए कि गवर्नमेंट स्टेबल होगी तो फिर कुछ बेहतरी आएगी पाकिस्तान में इंशाअल्लाह।
आपको नहीं लगता बिलावल भुट्टो का कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी क्रिएट करने का उधर जाने जाने का फैसला कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी क्रिएट करना तो नहीं था?
देखिए वो इतना मैच्योर नहीं है, ठीक है। बहुत से सीनियर पर्सन ऐसे हैं जो जिनको बाईपास करके इसको आगे लाया गया, ठीक है, जिसको आप कह रहे हैं कि मौरूसी सियासत है कि वालिद के बाद बेटा आगे सियासत में आ गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही,
बहुत से कैपेबल लोग हैं इनकी पार्टी में जिनको आगे आना चाहिए था इसकी जगह पे।
सही हो गया।
तो
क्या लगता है कि आपको हमारे रिलेशन बेटर होने चाहिए कि नहीं हमारे पड़ोसियों के साथ? अगर मैं बात करूँ ईरान के साथ हमारे रिलेशन बेहतर है?
ईरान के साथ रिलेशन अच्छे नहीं हैं हमारे।
क्या हमारे रिलेशन बांग्लादेश के साथ बेहतर है?
जी बिल्कुल नहीं है,
क्या हमारे रिलेशन इंडिया के साथ बेहतर है?
बहुत बुरे हैं।
तो सर हम सबके साथ खराब करके हम करना क्या चाह रहे हैं?
देखिए उनके साथ हमारी बन ही नहीं सकती जिस तरह के वो लोग हैं।
चले इंडिया के साथ नहीं बन सकती, ईरान के साथ क्यों नहीं बन सकती?
ईरान ईरान अपनी जगह शरारतें करता है, उसने कभी पाकिस्तान का मौक़िफ़ सुना ही नहीं है सही तरह से, ठीक है।
अच्छा
हाँ वो आ, कभी उसने साइड नहीं ली पाकिस्तान की।
सर इंडिया के साथ क्यों नहीं बेहतर हो सकते हमारे अलावा?
इंडिया क्योंकि आपको पता है अज़ली दुश्मन है हमारा। <laughs>
सर दुश्मनी किस बात?
दुश्मनी यही है, आ, आपको पता है मुसलमान और हिंदू एक दो नज़रिया कौमी, दो कौमी नज़रिया जो पेश किया गया था, उसके बाद से दुश्मनी है हमारी इनके साथ।
सर इस तरह तो दुश्मनी तो चाइना के साथ भी तो होनी चाहिए, चाइना भी तो नॉन मुस्लिम है।
नॉन मुस्लिम है लेकिन वो ज़ाहिर हमेशा से सपोर्टिव है पाकिस्तान के लिए।
सर सिर्फ पाकिस्तान के लिए या पूरे मुसलमानों के लिए सपोर्टिव है?
वो असल में अपना मुफाद सोचता है, वो एक कह लें कि अमन पसंद मुल्क है चाइना, अमन पसंद मुल्क।
चाइना चाइना के अंदर काशगर के अंदर मुसलमानों पर क्या हो रहा है, तिब्बत के अंदर मुसलमानों पर क्या हो रहा है, इस बारे में हम बात क्यों नहीं करते?
करनी चाहिए इंटरनेशनल लेवल पे करनी चाहिए।
करनी चाहिए ना सर। जो चाइना कर रहा है इसको सही कर रहा है वो
देखिए मुसलमान जहाँ कहीं भी है दुनिया में वो एक कौम है और उनके बारे में बात करनी चाहिए, उनको सपोर्ट करना चाहिए और इंटरनेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे उनके लिए उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करनी चाहिए मुसलमानों के लिए।
मुसलमानों के लिए। क्या हम कर रहे हैं सर?
नहीं कर रहे।
एक और सवाल, छोटा सा सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। सूडान के अंदर मुसलमान अभी सूडान के अंदर जो मार्शल लॉ लग चुका है, मार्शल लॉ लग चुका है, तकरीबन साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा मुसलमान मुसलमान को मारकर मतलब कि शहीद कर दिया, जाबाह कर दिए गए हैं। हम उसके बारे में बात नहीं कर रहे कि साढ़े पाँच सौ मुसलमान से ज़्यादा वहाँ पर शहीद हो गए, मर गए। दूसरे नंबर पर अगर कहीं भी।